हेलो फ्रेंड्स, वेलकम, स्वागत है आपका अपने चैनल IGNOU GUIDANCE में और मैं आरती। चलिए आइए, आज का जो VIDEO है BHDS-183 का है, अनुवाद सिद्धांत और प्रविधि। इसकी ब्लॉक वन लेते हैं और ब्लॉक वन में जो यूनिट वन एंड टू है वो ऑलरेडी फिनिश हो चुकी है, यानी खत्म हो चुकी है, ठीक है ना। आज यहाँ पर हम लेंगे यूनिट थ्री और यूनिट थ्री में सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। यूनिट थ्री में ही नहीं, अभी जो आपके लिए हम VIDEO बना रहे हैं ना, सिर्फ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आएँगे मेरी नज़र से। अब वो आते हैं कि नहीं आते हैं वो पता नहीं। तो जैसे हमारा थर्ड जो ब्लॉक यूनिट है वो है अनुवाद प्रक्रिया, साधन एवं पुनरीक्षण, ठीक है। तो इसमें हम क्या देखेंगे, अनुवाद प्रक्रिया जो होती है वो क्या होती है और उसका उसके विभिन्न साधन क्या हैं, थोड़ा सा महत्व देखेंगे। महत्व का नजरिया वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। और अनुवाद पुनरीक्षक पुनरीक्षण की प्रक्रिया क्या है ये देखेंगे, पुनरीक्षण क्या है ये हम समझेंगे, ठीक है, राइट। चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं अनुवाद पुनरीक्षक से क्या-क्या अपेक्षाएँ होती हैं, ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है। अनुवाद पुनरीक्षण, पुनरीक्षक और पुनरीक्षण दोनों अलग-अलग है। तो अनुवाद पुनरीक्षण की प्रक्रिया तथा महत्व, ठीक है, ये हम देख लेंगे, ओके राइट। दो क्वेश्चन इसमें से ले लेंगे जो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए यहाँ पे समझ लेते हैं कि अनुवाद प्रक्रिया क्या, अनुवाद क्या है वो ऑलरेडी हम जो है शुरू में देख चुके हैं, समझ चुके हैं, ठीक है। अब अनुवाद प्रक्रिया में स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा का उचित ज्ञान होना आवश्यक है। पहले हम समझ चुके हैं ट्रांसलेट करना, यानी एक भाषा को ए टू जेड सेम उसी तरह से दूसरी भाषा में लिखना, उसी चीज को लक्ष्य के साथ में, वो क्या होता है, अनुवाद होता है, ठीक है ना, अनुवाद करना। लेकिन इसमें दो चीजें होती हैं जब आप अनुवाद करते हैं, पहला एक स्रोत भाषा होती है, दूसरा लक्ष्य भाषा होती है। स्रोत भाषा जो इसे मूल भाषा कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए स्रोत भाषा, एक हम कोई ट्रांसलेट, ट्रांसलेशन कर रहे हैं जो हमारा हिंदी से इंग्लिश की ओर होगा, ठीक है ना। क्या होगा, हिंदी से इंग्लिश में हम ट्रांसलेट कर रहे हैं, तो हिंदी हमारी यहाँ पे स्रोत भाषा हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि वो मूल है जहाँ से हम कोई चीज ले रहे हैं, पहली बार लिखी गई वो हिंदी में है। अब हिंदी से इंग्लिश में करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो लक्ष्य भाषा हो जाएगी कि हमारा एक लक्ष्य है, एम है कि हम हिंदी से किसी भी चीज को इंग्लिश में ट्रांसलेट करें, ठीक है। तो इन दोनों का, यानी किसका, स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा, यानी हिंदी और इंग्लिश का, दोनों का नॉलेज होना, उचित ज्ञान होना जो ट्रांसलेटर कर रहा है बहुत जरूरी है, क्योंकि हर एक शब्द के अर्थ अलग होते हैं, मीनिंग्स अलग होती हैं, और हिंदी इंग्लिश में खास तौर पे वाक्य जो होता है हिंदी में आगे से पीछे की ओर चलता है और इंग्लिश में पीछे से आगे की ओर चलता है। तो जब वाक्य होते हैं उनके अर्थ हमेशा अलग हो जाते हैं, इसलिए इसको स्रोत और लक्ष्य भाषा कहते हैं और इनका ज्ञान होना आवश्यक होता है और अच्छे अनुवादक के लिए इन दोनों का ज्ञान होना आवश्यक है। और साहित्य अनुवाद में अनुवादक से अपेक्षा अधिक बढ़ जाती है कि साहित्य अनुवाद में अनुवादक को स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा के साथ साथ दोनों भाषाओं की संस्कृत का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है, व्याकरण का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। उदाहरण के लिए यदि किसी जर्मन पाठ का हिंदी में अनुवाद करना है तो अनुवादक के लिए इन दो भाषाओं के ज्ञान के अलावा जिस चीज की आवश्यकता है वह इन दोनों की संस्कृतियों का ज्ञान, मतलब जर्मन जो होते हैं उनकी संस्कृत कैसी है और जो यहाँ पे इंडियन है उनकी संस्कृत कैसी है, ठीक है, राइट। और स्पष्ट हो जाना चाहिए कि ज्ञान फौरी या सतही किस्म का ना हो, वरना अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। तो जिसे बोलते हैं जड़ से, जड़ से पूरा मजबूत होना चाहिए भाषा के मामले में, ठीक है। तो अनुवाद प्रक्रिया पर विभिन्न अनुवाद चिंतकों से चर्चा की है और यहाँ पर तीन चरण हैं, मूलतः तीन चरणों की बात करते हैं अनुवाद में, ठीक है। पहला पाठ विश्लेषण होता है, दूसरा अंतरण होता है और तीसरा पुनर्गठन होता है, ठीक है। अगर न्यूयॉर्क न्यूमार्क के हिसाब से देखें तो बोधन, अभिव्यक्तिकरण और पाठ निर्माण होता है। सभी लोगों ने इसके अलग अलग प्रक्रियाएं दी हैं, किसके, अनुवाद के, ठीक है, राइट। तो एक मेन यदि अनुवाद निकाला जाए तो वो क्या हो सकता है। अब यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने इसके क्या दिए हैं, पांच चरण दिए हैं। पाठ, पठन, पाठ विश्लेषण, भाषांतरण, समायोजन और मूल से तुलना, ठीक है। भोलानाथ है, उन्होंने भोलानाथ तिवारी जी ने अनुवाद की प्रक्रिया को पांच भागों में बांट दिया है, ठीक है। पाठ, पठन, पाठ विश्लेषण, भाषांतरण, समायोजन एवं मूल से तुलना। तो अनुवाद की प्रक्रिया के विभिन्न चरणों पर अगर चर्चा की जाए तो इसके बहुत सारे जो काफी पद होते हैं प्रक्रिया के चरणों से मिलते जुलते होते हैं। तो अनुवाद क्या होता है हमने ये देख लिया। अब समायोजित रूप से कहें तो अनुवाद प्रक्रिया के ये चरण हैं। अब मेन देख लीजिए चरण कौन कौन से हैं। पाठ अध्ययन, पाठ विश्लेषण, भाषांतरण, प्रतिस्थापन और तुलना विश्लेषण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है अनुवाद के चरण। अनुवाद प्रक्रिया से आप क्या समझते हैं और अनुवाद प्रक्रिया के चरण लिखिए, ठीक है ना। <clears throat> ओके, चलिए पाठ अध्ययन। पाठ अध्ययन क्या होता है? तो अनुवाद करते समय इन सभी चरणों का अनुवादक को विचार करना होता है। यानी सर्वप्रथम मूल पाठ को आराम से पढ़ा जाता है, समग्रता के साथ पूरा पढ़ा जाता है, ठीक है। और अनुवाद मूल पाठ की वस्तु, उसके प्रकृति, उद्देश्य आदि को समझा जाता है। यहाँ पर यह भी ध्यान दिया जाता है कि जो सर्जनात्मक साहित्य की भाषा गैर सर्जनात्मक भाषा से पूर्णतः भिन्न और गहन अर्थ संपन्न होती है। सर्जनात्मक साहित्य जो लिखी हुई साहित्य होती है, ठीक है ना, उसकी जो गैर सर्जनात्मक भाषा होती है बिल्कुल अलग होती है। मतलब यहाँ विचार के साथ भावों का भी सामंजस्य होता है, इसलिए अनुवादक के लिए बहुत गंभीरता से इसका अध्ययन किया जाना होता है। और हो सके तो अर्थ के जितने स्तर मूल रचनाकार के ने दिए हों उतना जतन करने पर भी अनुवादक उन अर्थ स्तरों तक ना पहुंच पाए, और संभव हो यह भी है कि लेखक से भी बेहतर अर्थ इसके ढूंढ निकाले। मतलब आप जिस चीज़ का अनुवाद कर रहे हैं, जो पहली मूल कृति है, उसमें अनुवादक ने जो अर्थ दिए हैं, वो इतने ज़्यादा दे दिए हैं कि जो दूसरी भाषा में आप अनुवाद करेंगे तो उतने अर्थ आप उस भाषा में ना निकाल पाए, पहला। दूसरा ये भी हो सकता है कि हो सकता है कि जो मूल लेखक है, जिससे आपको जिसका अनुवाद करना है, उसमें जो अर्थ दिए हैं और जिससे, जिसमें अनुवाद करना है, यानी दूसरी भाषा का लेखक को इतना ज़्यादा गहन अध्ययन हो कि वो उसके अर्थ को डबल गुना अर्थ निकाल सकता है, ठीक है। पहले में हो सकता है मूल राइटर का वो अर्थ ज़्यादा ना निकाल पाए और दूसरा ये भी कारण हो सकता है कि मूल राइटर के अर्थ से भी ज़्यादा अर्थ वो निकाल ले, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में कई बार अनुवाद मूल से भी बेहतर बन जाता है। ऐसा करते समय अनुवादक को अपनी सीमाओं का भी यहाँ पे ध्यान रखना पड़ता है। तो पाठ अध्ययन हो गया। पाठ विश्लेषण क्या होता है? तो पाठ विश्लेषण के चरण में जो अनुवादक होता है, ट्रांसलेटर जो होता है, वो अनुवाद की प्रक्रिया को तय करता है और यह पूर्ण प्रक्रिया आंतरिक होती है, ठीक है ना। यानी अनुवादक एक मन स्थिति तक पहुँचते हैं, अपने मन के अंदर से उस चीज को देखते हैं और इस चरण के अंतर्गत अनुवादक को यह तय करना होता है कि अनुवाद की भाषा क्या हो। अर्थात अनुवादक को सबसे पहले यह जानना आवश्यक होता है कि किसके लिए अनुवाद कर रहे हैं, है ना। अनुवादक का ग्राहक कौन है, यानी पढ़ने वाला कौन है, उसको कौन सी भाषा आती है। और स्पष्ट शब्दों में कहा जाए तो यदि अनुवादक शेक्सपियर का अनुवाद कर रहे हैं या फिर कालिदास की किसी रचना का अनुवाद कर रहे हैं तो उसकी भाषा क्या होगी, ठीक है। यानी शेक्सपियर इंग्लिश का अनुवाद और कालिदास हिंदी का अनुवाद। तो आप अब किस भाषा में अनुवाद करना चाह रहे हैं तो अपनी भाषा को अनुवादक पहले तय करता है, ठीक है। तो क्या वैसे ही शास्त्र सम्मत भाषा होगी जो शेक्सपियर और कालिदास ने अपने में लिखी है, या समय के अनुसार उसमें अनुवाद कुछ बदलना होगा अनुवादक को? तो पाठक की आय, उसकी क्षमता, उसकी आवश्यकता आदि सभी पर ध्यान करके ये विचार किया जा सकता है, ठीक है। और इसी के अंतर्गत पाठ अनुवाद के उद्देश्य की भी चर्चा यहाँ पर होती है कि कई बार अनुवाद करने का उद्देश्य केवल वस्तु तक सीमित होता है और कई बार यह विस्तृत होकर उसके शिल्प भाषा के प्रति भी उतना ही उतना ही गंभीर होता है। तो पाठ अनुवाद विश्लेषण में सिर्फ आप इतना लिख सकते हैं कि अनुवादक को एक मनस्थिति तक पहुंचना होता है, क्योंकि इसके अंतर्गत अनुवादक को यह भी तय करना होता है कि क्योंकि आंतरिक प्रक्रिया होती है इसलिए मनस्थिति तक पहुंचना होता है, और अनुवादक को यह तय करना होता है कि अनुवाद की भाषा क्या हो, ठीक है ना, यानी कि अनुवाद किसके लिए कर रहे हैं और यहाँ पर और ग्राहक कौन है, पढ़ने वाला पाठक कौन है, ठीक है। दूसरा, यदि शेक्सपियर, एक एग्जाम्पल दे दीजिए कि मान लीजिए शेक्सपियर का अनुवाद कर रहे हैं या कालिदास की किसी रचना का अनुवाद कर रहे हैं तो उसकी भाषा क्या होगी, क्योंकि शेक्सपियर और कालिदास किस टाइम के राइटर हैं आपको पता है, तो उस समय की भाषा क्या थी, और यदि आज के टाइम में उसका अनुवाद किया जाए तो क्या उस भाषा में परिवर्तन किया जाए या ना किया जाए, इस बात को यहाँ पे सोचा जाता है, यानी समय के अनुसार बदलना। और जनरली जो राइट, राइटर होते हैं, जो लिखते हैं, वो पाठक की एज, उनकी क्षमता, उनकी आवश्यकता के अनुसार लिखते हैं, तो इस बिंदु पर भी सोचा जाना चाहिए, ठीक है, ओके।
फिर तीसरा क्या है? भाषांतरण, यानी जिसमें अनुवाद मूल भाषा के कथ्य को लक्ष्य भाषा में अंतरित करते हैं। मूल भाषा, जैसे मैंने कहा था हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद करना, तो अंग्रेजी लक्ष्य भाषा हो गई। और यह विश्लेषण के ठीक बाद का चरण, यानी विश्लेषण के बाद क्या आता है? भाषांतरण आता है। और इसके अनुसार जो अनुवादक होता है ना, वो एक रणनीति बनाता है और उसके हिसाब से वो भाषांतरण करता है, ठीक है। यानी भाषा का अंतरण करना यानी रूपांतरण करना। तो इस प्रक्रिया में क्या होता है? सही भाषा का चयन, सही वाक्य रचना, भाषा का मुहावरा, जो चीजें कही गई हैं उसमें उन बिंदुओं पर ध्यान रखा जाता है। यह जटिल प्रक्रिया होती है, जटिल चरण होता है। क्यों होता है? क्योंकि अनुवादक जो होता है वो भाषा, प्रतीकों, संवेदनाओं आदि का सही प्रयोग करते हुए एक समस्या ये होती है जिससे वो जूझता है, इस समस्या से वो गुजरता है। और डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने भी यही बताया है कि ये अंतरण जो होता है वो तीन प्रकार का हो सकता है। किसी इकाई के समान इकाई, ठीक है, जैसे शब्द शब्द, पदबंध पदबंध, उपवाक उपवाक, वाक वाक, इस तरह के हो सकते हैं, ठीक है ना। फिर दूसरा बड़ी इकाई छोटी इकाई, जैसे उपवाक्य फिर पदबंध, और तीसरा छोटी इकाई बड़ी इकाई पदबंध फिर उपवाक्य, यानी लिखने का ये कला है जो कि लिखी जाती है। फिर अगला प्रक्रिया प्रतिस्थापन आ जाता है। यह भाषांतरण के बाद और कहें तो लगभग साथ की ही प्रक्रिया होती है, ठीक है। प्रतिस्थापन यानी अनुवादक जो होता है, अनुवाद करने वाला, वो स्रोत भाषा की जो वाक्य संरचना होती है, जो पदबंध और प्रवाह होता है, ठीक है ना, संगीत आदि को लक्ष्य भाषा के पाठ में रख कर करता है और देखता है, और साथ ही दोनों भाषाओं की संस्कृतियों के साथ न्याय हो पाए, जो मेन स्रोत भाषा और मूल भाषा दोनों की संस्कृतियों में, ठीक है ना। यह भी देखना पड़ता है कि न्याय हो पाया या नहीं हो पाया है, और यह भी देखना आवश्यक हो जाता है यहाँ पर कि सर्जनात्मक जो साहित्य और गैर सर्जनात्मक साहित्य के बीच यही मूलभूत बिंदु होता है, ठीक है, जहां आकर दोनों के अनुवाद की प्रक्रिया में अंतर आ जाता है, राइट। गैर सर्जनात्मक साहित्य विचार के संप्रेषण के साथ ही संपन्न हो जाता है और सर्जनात्मक साहित्य एक बिंदु पर केवल एक आयाम तक ही पहुंच पाता है। जो अनुवादक होता है दोनों संस्कृतियों के बीच तालमेल का खासा ध्यान रखना पड़ता है और अनुवाद पढ़ते समय उसमें मूल सी गति हो, इसके लिए आवश्यक है कि वह लक्ष्य भाषा की प्रकृति के अनुकूल हो। तो यहाँ पे लक्ष्य भाषा और जो मूल भाषा होती है उन दोनों को ध्यान में रखकर ही क्या किया जाता है, प्रतिस्थापन, सॉरी प्रतिस्थापन किया जाता है, ठीक है, जो कि भाषांतरण के साथ में चलता है। फिर नेक्स्ट है तुलनात्मक विश्लेषण या कि मूल्यांकन साहित्य के अनुवाद का अंतिम सबसे कठिन चरण होता है और इसमें दोनों पाठों के आमने सामने रखकर न केवल भाषिक और पाठगत आधार पर तुलना करते हैं बल्कि तुलना का एक अन्य महत्वपूर्ण आधार होता है सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भों का मिलान करना, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जिसकी सहायता से अनुवाद को यथासंभव सुधारा जा सकता है और तुलनात्मक विश्लेषण में तो मूल्या जो मूल्यांकन करता होता है, अनुवादक होता है, विभिन्न आधारों पर मूल्यांकन करते हैं और जिसके अंतर्गत मूल्यांकन का आधार कभी मूल पाठ होता है तो कभी लक्ष्य समाज या मूल भाषा को लेकर के होता है। तो हमने यहाँ पर देखा अभी इसके चरण हमने देखे अनुवादक प्रक्रिया के, ठीक है ना। तो भाषा पाठ अध्ययन, पाठ विश्लेषण, भाषांतर, प्रतिस्थापन, तुलनात्मक विश्लेषण हमने यहाँ पे देख लिया। अब आगे चलते हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है कि अनुवाद प्रक्रिया का महत्व क्या है और किसी क्षेत्र विशेष के अंतर्गत भी पूछ सकता है, ठीक है ना। तो देखिए अनुवाद कार्य स्वयं में एक जटिल तथा श्रम साध्य क्रिया होती है। किसी चीज का अनुवाद करना इतना आसान नहीं होता है क्योंकि कठिन होता है और इसमें टाइम भी और मेहनत भी बहुत लगता है। तो अनुवाद करते समय अनुवादक को पर काया प्रवेश करना होता है। अच्छा, पर काया क्या होती है? यानी कि पाठ जो होता है पाठक की तरह पढ़ना पड़ता है पाठ को, ठीक है। जो अनुवादक होता है ना, पाठ को पाठक की तरह पढ़ता है और अनुवादक की तरह पढ़ना में बहुत अंतर होता है। यानी पाठ पढ़ते हो आप उसका सतत आनंद ले सकते हैं, लेकिन अनुवाद करते करते प्रत्येक पंक्ति पर रुकना पड़ता है और प्रत्येक शब्द के लिए सही पर्याय खोजना पड़ता है। तो देखिए क्यों होता है श्रम साध्य, क्यों जटिल होता है। आप कोई बुक पढ़ते हैं तो आप कंटिन्यू लाइन बाय लाइन पढ़ते जाते पढ़ते जाते एक पेज, दो पेज, तीन पेज निकल गए, आनंद लेते हुए उसको एंड कर देते हैं, ठीक है ना। लेकिन जो अनुवादक होता है ना, उसके पढ़ने में अंतर होता है क्योंकि उसे अनुवाद करना होता है। तो क्या करता है, पहले एक लाइन को पढ़ता है, फिर उसके अर्थ को समझता है, फिर वो अनुवाद करता है, ठीक है, उसके अर्थ को ढूंढता है। देन जब अनुवाद हो जाता है, उसको लगता है कि अनुवाद बिल्कुल सही है, तब जाके वो दूसरी लाइन की ओर बढ़ता है। तो उसको प्रत्येक पंक्ति पर रुकना पड़ता है और प्रत्येक शब्द के लिए सही शब्द खोजने पड़ते हैं, ठीक है ना। तो प्रत्येक अभिव्यक्ति को उचित तरीके से पुनः प्रस्तुत करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ये अनुवादक प्रक्रिया का महत्व है, ठीक है, ओके राइट। अब यहाँ पर अनुवाद प्रक्रिया को बेहद सरल उदाहरण से समझा जा सकता है। जैसे मान लीजिए आप सभी क्या करते हैं, फिल्म धारावाहिक क्या देखते होंगे और किसी फिल्म या धारावाहिक को देखते हुए क्या आपने कभी उसकी निर्माण प्रक्रिया पर विचार किया? आपके सामने प्रस्तुत दृश्य के निर्माण में फिल्म निर्देशक से लेकर पूरी टीम को कितना श्रम करना पड़ता होगा और इसकी कल्पना करना भी मुश्किल है, क्योंकि आपके सामने प्रस्तुत दृश्य को उन्होंने समुचित दृश्य के रूप में नहीं देखा होगा और दृश्य निर्माण के समय वो उसके विभिन्न तकनीकी दृष्टिकोणों पर विचार कर रहे होते हैं। सपोज दैट, तो जैसे यहाँ पे इसको हम क्या बोलते हैं, बिहाइंड द सीन, है ना, शॉर्ट में बीटीएस, कि जब शूटिंग वगैरह होती है तो आप लोग को कुछ वीडियोस, कुछ मूवी के देखने को मिल जाते हैं। जैसे बाहुबली फिल्म बनी तो उसका बिहाइंड सीन कहीं कहीं मिल जाता है यूट्यूब वगैरह में, कि जो सांड होता है, हाथी होता है, वो रियल का नहीं होता है, एक स्ट्रक्चर होता है, कंप्यूटर के द्वारा ग्राफिक किया हुआ होता है, ठीक है ना, इस तरह से ग्राफ करके बनाए जाते हैं, लेकिन हमें रियलिटी में पेश किया जाता है। जब हम देखते हैं तो हमें लगता है कि रियल में वो जो है हाथी के ऊपर बैठे हुए हैं और का तो ये होता है, ये होता है। तो श्रम कितना लगता है, बहुत श्रम लगता है। कंप्यूटर से ग्राफिक करना, कितने लोग उसमें होते हैं, कितने सारे लोग होते हैं उसमें काम को करने वाले, कितने तकनीशियन होते हैं, निर्देशन, डायरेक्टर सभी लोग होते हैं, लेकिन हम तक बिल्कुल फिट फाट करके पहुंचाते हैं, तो पीछे का श्रम हमें नजर नहीं आता है, ठीक है ना। तो इनके प्रयासों के माध्यम से ही एक खूबसूरत फिल्म, धारावाहिक, गीत आदि जो है हम देख पाते हैं। ठीक इसी तरह अनुवादक भी होता है, जो किसी पाठ के अनुवाद में इतनी ही तकनीकी समस्याओं में उलझना पड़ता है और तब कहीं जाकर एक मुकम्मल पाठ हमारे सामने अनुवाद के रूप में आ पाता है, ठीक है। फिर अनुवाद की यह प्रक्रिया पूरी प्रक्रिया अनुवादक के इस कठिन परिश्रम की ओर संकेत करती है। अब यहाँ पे महत्व पूछता है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि अनुवादक कार्य एक जटिल एवं श्रव्य साधन क्रिया पहला हो गया, ठीक है ना। फिर दूसरा हो गया, आप यहाँ पे अनुवादक प्रक्रिया जटिल है, तो दूसरा ले सकते हैं कि अनुवादक प्रक्रिया क्या है, श्रम साध्य है, जो आप यहाँ पे श्रम साध्य में लिख सकते हैं। फिर तीसरा, अनुवादक प्रक्रिया पूरी प्रक्रिया यानी कठिन परिश्रम होता है, ठीक है। तो अनुवाद की पूरी प्रक्रिया जो होती है कठिन परिश्रम की ओर संकेत करती है और किसी पाठ को पूरी तरह समझे बिना उसे आत्मसात नहीं कर सकते, मतलब अपना नहीं सकते हैं। सबसे पहले हमें उसमें आत्मसात होना पड़ता है और तभी कार्य जो है संभव हो सकता है। तो अनुवाद प्रक्रिया के विभिन्न सोपानों से गुजर कर ही अनुवादक पाठकों के समक्ष एक अनुदित पाठ प्रस्तुत कर पाता है, ठीक है ना। यानी अनुवाद प्रक्रिया की तुलना एक खूबसूरत कपड़े से की जा सकती है जिसकी बुनाई के अनेक सोपानों से गुजरकर वह हमारे सामने आता है और इस पूरी निर्माण प्रक्रिया में लगाया गया श्रम तथा बुद्धि दोनों का ही उसके निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान हो सकता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपका बन सकता है, अनुवाद प्रक्रिया का महत्व, ठीक है ना, कि अनुवाद प्रक्रिया का क्या महत्व है, तो इसे जरूर देख लीजिएगा, इसे छोड़िएगा नहीं, ठीक है ना। ओके, चलिए अब आगे थोड़ा सा देख लेते हैं अनुवाद प्रक्रिया के सभी महत्वपूर्ण चरण, ठीक है ना। हमने यहाँ पे देखा, क्या देखा, पाठ अध्ययन देखा, पाठ विश्लेषण देखा, भाषांतरण देखा, प्रतिस्थापन तुलनात्मक विश्लेषण देखा। अब इन सभी का भी विशेष महत्व होता है, तो इनका महत्व में भी महत्व आ गया। क्यों आ गया कि इन सभी चरणों से गुजरकर कोई पाठ अंतिम रूप प्राप्त करता है, ठीक है ना। और जो पाठ की संरचना होती है उसकी दृष्टि से जो अनुवाद की प्रक्रिया होती है, ये चरण विशेष महत्व रखते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी जटिल प्रक्रिया से गुजरते हुए आदमी जो होता है, अनुवादक जो होता है, अपनी मेहनत, लगन और समर्पण पूरा उसमें दे देता है। अनुवादक हमें अज्ञात की ऐसी दुनिया में ले जाते हैं जो इससे पूर्व हमारे लिए अनदेखी और अनजान होती है, ठीक है ना। तो विभिन्न भाषाओं में उपलब्ध विभिन्न प्रकार के सृजनात्मक, ज्ञानात्मक साहित्य की संपदा तक हम पहुंच पाते हैं। महत्व वेरी, विभिन्न साधन नहीं देखेंगे, अनुवादक के विभिन्न साधन कौन कौन से हैं हम नहीं देखेंगे, मुझे नहीं लगता कि इतना ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। कोश की परिभाषा, विभिन्न साधन का मतलब जैसे कोश हो गया तो कोश ग्रंथ होता है जिसमें अर्थ एवं पर्याप्त सहित इकट्ठे होते हैं, तो सीधी सी बात है कोई अनुवादक जो होता है सबसे पहले कोश का हेल्प लेता है, ठीक है ना, क्योंकि हिंदी में कहे गए शब्द का अंग्रेजी में क्या अर्थ होगा उसे नहीं पता है, डाउट हो सकता है, तो वो कोश की सहायता लेता है और कोश में देखता है, ठीक है ना, क्योंकि उसमें बहुत सारे अर्थ दिए होते हैं, अर्थ का अनर्थ ना हो जाए, क्योंकि कभी-कभी विलोम का अनुलोम, अनुलोम का विलोम, विलोम भी हो जाता है, उल्टा का सीधा, सीधा का उल्टा हो जाता है, इसलिए कोश की परिभाषा यहाँ पर देखी जाती है। कोश को उन्होंने दो भाषों भागों में बांट दिया भोलानाथ तिवारी ने, भाषिक कोश और भाषेतर कोश बांट दिया, तो ये हम नहीं देखेंगे। फिर एक भाषिक कोश, एक भाषिक कोश से तात्पर्य उन कोशों से है जिनमें भाषा, एक भाषा के शब्दों को उसी अर्थ में दिया जाता है, ठीक है ना। Doctor okay, Oxford, Oxford advance learner dictionary दिया है, ठीक है ना। इस तरह के एक भाषिक कोश होते हैं, तो आप ये थोड़ा सा देख लीजिएगा अगर देखना हो। द्विभाषिक कोश होगा तो मैं इनको नहीं देखूँगी, बहुभाषिक कोश होते हैं, थिसारस होता है, थोड़ा देख लीजिएगा। ये है ऐसे चीजें जो अनुवादक के लिए काम आती है, उनके साधन के रूप में काम आती है। मुहावरे एवं लोकोक्ति नजर में, माइंड में रखिएगा, यदि आए तो आपसे बन जाए, ठीक है ना, राइट। कि उपयोग करते समय किन किन चीजों का उपयोग करते हैं, एक अनुवादक अनुवाद करते समय किन किन साधनों का उपयोग करता है, किन किन चीजों का उपयोग करता है, तब आपको ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। ओके, विषय कोश, साहित्य कोश, इसीलिए मैंने बता दिया है। अनुवाद में विविध साधनों की उपयोगिता क्या है, जैसे देखिए इतिहास, दर्शन, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, प्रशासनिक, विविध बैंक, विधि, बैंकिंग, मीडिया आदि के पाठों में अपनी विशेषताएँ, जिनमें पाठ विशेष के अनुवाद के दौरान क्षेत्र अथवा विशेष क्षेत्र के समाधान। ओके, चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, बिकॉज सॉरी इसे मुझे फिनिश करना है, ठीक है ना। अनुवाद पुनरीक्षण क्या है, एक नजर, वेरी इंपॉर्टेंट, देखते हुए चलते हैं। अनुवाद की प्रक्रिया की चर्चा करते हुए तीन मुख्य प्रक्रियाओं पर विस्तार से चर्चा की जाती है, विश्लेषण, अंतरण, पुनर्गठन। और इसी पुनर्गठन को भाषांतरण तथा पुनर्स्थापना के संदर्भ में समझा जा सकता है। यानी तुलनात्मक विश्लेषण की भी चर्चा की, जिसका अर्थ है अनुदित पाठ और शोध पाठ की तुलना करना। और इसी क्रम में एक बेहद अन्य महत्वपूर्ण प्रक्रिया है पुनरीक्षण। पुनरीक्षण यानी मिलाना, ठीक है, आई थिंक्स पुनः देखना। अनुवाद जब तैयार हो जाता है, जैसे आपने क्या करते हैं, आप एग्जाम हॉल में हैं और आपने कॉपी पूरी लिख ली, तो इसके बाद आपको क्या कहा जाता है, मैं भी सजेस्ट कहती हूँ, देती हूँ और कहती हूँ कि एक बार लिखने के बाद पाँच दस मिनट का टाइम अपने लिए रखिए और एक बार फिर से मिलाइए कि आपने क्या क्या लिखा, आपने वो क्वेश्चन पूरे किए कि नहीं किए, कर लिए पूरे क्वेश्चन तो एक बार क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, कहीं कुछ छूटा तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कोई क्वेश्चन आपने बीच में छोड़ दिया हो कि बाद में करेंगे और आपके माइंड से निकल गया हो, यही होता है।
तो पुनरीक्षण शब्द पुनः ईक्षण से मिलकर बना है और जिसका अर्थ है पुनः देखना। तो अनुवाद के संदर्भ में पुनः ईक्षण से तात्पर्य है अनुदित पाठ का पुनः पाठ तथा उसमें अपेक्षित सुधार करना। अनुदित यानी जो अनुवाद किया जा चुका है उसका, ठीक है, पुनः पाठ करना और उसमें जो भी अगर सुधार की जरूरत है तो सुधार करना। तो किसी पाठ के अनुवाद से पूर्व अनुवादक से अपेक्षा की जाती है कि उसे दो भाषाओं के साथ उस विषय विशेष का भी ज्ञान हो जिसका कि वे अनुवाद कर रहे हैं, पहले पढ़ चुके हैं। और अनुवादक के लिए दो भाषाओं के साथ संबंधित विषय का ज्ञान आवश्यक होता है और इतनी जानकारी होने के बावजूद अनुवादक को पाठ का अनुवाद करते समय अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है और इन सभी समस्याओं को ही अनुवादक की चुनौती कहा जाता है, ठीक है ना। और ये सभी समस्याएं जो होती हैं वो भाषागत, संस्कृतगत विषय के ज्ञान से संबंधित होती हैं। तो अनुवादक इसी क्रम में सबसे पहले स्रोत पाठ का विस्तृत अध्ययन करते हैं, फिर इसके बाद क्या करते हैं, पाठ का विश्लेषण करते हैं, फिर अंतरण करते हैं, यानी भाषांतरण, यानी एक भाषा से दूसरी भाषा में बदलना भाषांतरण होता है, ठीक है। और फिर क्या होता है, तुलनात्मक अध्ययन होता है। और जब ये सावधानियां बरत जाती हैं, बरतने के बावजूद भी अनुवादक से अनेक त्रुटियां यानी गलतियां हो जाती हैं, जो स्वाभाविक है, हर किसी से हो जाती है। और ऐसी स्थिति में मुद्रण से पूर्व यानी छापने से पूर्व जो अनुदित पाठ होता है, जो अनुवाद की हुई बुक होती है, उसको फिर से एक बार पढ़ा जाता है और आवश्यकता पड़ने पर उसको सुधारा जाता है और इसी प्रक्रिया को पुनरीक्षण कहा जाता है। तो पुनरीक्षण का कार्य क्या होता है, स्वयं अनुवादक अथवा किसी अन्य व्यक्ति अथवा दोनों का एक समूह भी कर सकता है। और पुनरीक्षण कार्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है निष्ठा, समर्पण, तटस्थता, ठीक है ना। यानी पाठ को स्वयं से पूरी तरह पढ़ना, पढ़ के पुनरीक्षण करना यानी देखना, और अनुवाद में मान लीजिए कोई भूल, कोई त्रुटि हो जाती है तो उसे फिर से सुधार करना, तो उसे बेहतर बनाना पुनरीक्षक का ही कर्तव्य होता है। तो पुनरीक्षण की इस प्रक्रिया को बेहतर समझने के लिए, ठीक है ना, अब देखिए यहाँ पे सॉरी पुनरीक्षक, देखिए हम अभी ऊपर पढ़ रहे थे पुनरीक्षण, पुनरीक्षण पढ़ रहे थे ना, पुनरीक्षण, पुनरीक्षण का मतलब क्या होता है, पुनः पुनः दोबारा पढ़ना, जो उसमें सुधार हो उसको सुधार करना, ठीक है, गलतियां त्रुटियों को ढूंढना और ढूंढकर उन्हें सुधार करना, तो वो क्या कहलाता है, वो पुनरीक्षण कहलाता है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा, अनुवादक से हुई सामान्य भूलों अथवा त्रुटियों को पकड़कर उसमें अपेक्षित सुधार करना और उसे बेहतर पाठ बनाना, ये पुनरीक्षक का काम होता है। तो पुनरीक्षक यानी जो इन अशुद्धियों को, इन त्रुटियों को, इन गलतियों को ढूंढ कर सुधार करता है वो पुनरीक्षक कहलाता है। और जो गलतियां, जो अशुद्धियां पढ़ने पर मिलती हैं, उनमें सुधार किया जाए, मिलती हैं, वो पुनरीक्षण कहलाएगा। तो समझ गया ना, पुनरीक्षक, पुनरीक्षण का मतलब, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ भी है, मूल दिया हुआ है इंग्लिश का, फिर इसके बाद यहाँ पे हिंदी में दिया है, फिर उसका अनुवाद किया गया है, ठीक है ना।
ओके, तो अनुवाद और पुनरीक्षण के अंतर को समझा जा सकता है कि पहला अनुवाद मूल वाक्य में किए गए शब्दों का सही अनुवाद तो है, लेकिन अर्थ को पूर्णतः प्रेषित नहीं करता, अर्थ को बयां नहीं करता है। तो अनुवादक का काम केवल अनुवाद कर देना नहीं होता है, अपितु सुनिश्चित करना होता है कि मूल पाठ में कही गई बात का जो लक्ष्य है वो पाठक पूर्णतः पहुँचा या नहीं पहुँचा पाठक तक। ठीक है, ओके, तो हो गया ना। तो अनुवादक की दृष्टि में दोनों ही वाक्य ठीक है, कि संप्रेषण की दृष्टि से देखा जाए तो नीचे वाला वाक्य अनुवाद बेहतर होगा, यानी अलग अलग होता है। ठीक है, राइट। पुनरीक्षण की प्रक्रिया, पुनरीक्षण की प्रक्रिया को समझते हैं, थोड़ा ये देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है पुनरीक्षण। तो देखिए पुनरीक्षण की प्रक्रिया भी अनुवाद की प्रक्रिया से मिलती जुलती है, क्योंकि पुनरीक्षण सर्वप्रथम मूल पाठ का अद्योपांत अध्ययन होता है, यानी मूल पाठ जब तैयार हो गया होता है उसमें जो त्रुटियाँ जो गलतियाँ होती हैं उनको छांटा जाता है, सही किया जाता है, और यही काम अनुवादक करता है। क्या करता है कि मूल अनुवाद करता है और सही सही अर्थों को लेता है, ग्रहण करता है। तो इसके बाद मूल पाठ तथा अनु, अनु अनुदित पाठ को एक साथ रखकर पढ़ा जाता है। पुनरीक्षक का काम ही होता है कि जो मूल पाठ होता है, जो स्रोत भाषा की लिखी भाषा है, लिखा हुआ पाठ है, उसको पास में रखा जाता है और जो अनुवाद किया गया है उसको रखा जाता है, दोनों को पढ़ा जाता है। और एक साथ पढ़ने के इस क्रम में पुनरीक्षक जो होता है मूल और अनुदित पाठ में मिलान करते चलते हैं, यानी स्रोत और लक्ष्य भाषा के दोनों पाठ में, और अनुवाद प्रक्रिया में से विश्लेषण कहा जाता है, यानी एनालिसिस किया जाता है दोनों में कि जो स्रोत भाषा में लिखी हुई चीजें हैं क्या वो लक्ष्य भाषा में अनुवादित भाषा में मिल रही है या नहीं। तो विश्लेषण की इस प्रक्रिया के तहत पुनरीक्षक अपनी समझ के अनुसार त्रुटियों को, गलतियों को क्या करते हैं, एक रेखा खींच देते हैं, और ये त्रुटियाँ विभिन्न प्रकार की हो सकती हैं, जैसे पाठ के कथ्य के स्तर पर, भाषाई स्तर पर, शैलीगत स्तर पर। ठीक है, तो पुनरीक्षक जो होता है इन त्रुटियों को रेखांकित करता है और कागज के हाशिए पर उस शब्दों या प्रत्युक्तियों के स्थान पर बेहतर प्रत्युक्तियां लिखते चलते हैं, यानी इसका मतलब ये हो सकता है, इसका मतलब ये हो सकता है, और इस तरह क्रमवार पूरे पाठ में सुधार कर लिया जाता है। तो जो गलतियाँ होती हैं वो सुधार की प्रक्रिया संपन्न हो जाने पर पुनरीक्षक जो होता है वाक् तथा प्रयोग के आधार पर उसका पठन करते हैं, यानी पढ़ते हैं, देखते हैं, और पठन के आधार पर देखा जाता है कि लक्ष्य भाषा की जो भाषा है और संस्कृत के अनुसार जो अनुदित पाठ यानी कि जो अनुवाद किया गया है उसकी भाषा और संस्कृत के अनुसार जो पाठ संप्रेषित हो पा रहा है कि नहीं, जो स्रोत भाषा है उसके हिसाब से जो लक्ष्य भाषा यानी जिसमें जिसमें अनुवाद किया गया है वो चीज सही है कि नहीं है। और पुनरीक्षक का दायित्व बनता है कि केवल त्रुटिगत शब्दों के स्थान पर बेहतर और नए शब्द मात्र ना रख दे, बल्कि देखे कि जो लक्ष्य भाषा की संस्कृत में वो शब्द ठीक से संप्रेषित हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो ये पुनरीक्षण प्रक्रिया आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। ठीक है ना, तो इसे देख लीजिएगा, मैं इसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में रखूँगी। ठीक है ना, तो पुनरीक्षण की इस प्रक्रिया का अध्ययन करते हुए आपने महसूस किया होगा कि जैसे यहाँ पे दिया है कि वही ऊपर है, इन आधारों पर अनुदित पाठ का अध्ययन और जाँच कर लेने के बाद पुनरीक्षक अंतिम पाठ का निर्माण करते हैं और इस निर्माण प्रक्रिया में स्वयं द्वारा किए गए त्रुटि निवारणों को शामिल करते हैं और पाठ को अंतिम रूप दे देते हैं। तो पुनरीक्षण की इस प्रक्रिया का जब अध्ययन करते हुए हमने महसूस किया होगा कि अनुवाद और पुनरीक्षण की प्रक्रिया समान ही है, ठीक है ना, क्योंकि अनुवाद एक भाषा से दूसरी भाषा में भाषा में होता है और पुनरीक्षण का काम क्या होता है, उसमें त्रुटियाँ गलतियों को निकालना, तो ये भी जटिल पूर्ण काम होता है। तो अंतर केवल इतना है कि पुनरीक्षण वस्तुतः अनुदित पाठ को फिर से देखना होता है, जो अनुवादित किया जा चुका होता है वो अनुदित होता है तो उसको फिर से देखना होता है और आवश्यकता अनुसार सुधार और परिवर्तन करना होता है और अंतिम रूप प्रदान करना होता है। तो अनुदित पाठ को फिर से देखना, उसमें आवश्यकता अनुसार सुधार और परिवर्तन करना, अंतिम रूप प्रदान करना ही क्या कहलाता है, पुनरीक्षण कह, पुनरीक्षित कहलाता है। ये देख लीजिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है पुनरीक्षण, ठीक है, इतनी डिफिनेशन इसकी आप ले सकते हैं। ओके, अनुवाद पुनरीक्षण का महत्व हम नहीं देखेंगे, जो ऊपर हम आपको बता चुके हैं उसको आप लिख सकते हैं। अनुवाद पुनरीक्षण से अपेक्षाएँ भी हम नहीं लेंगे, ठीक है। सारांश आ गया, यानी ये जो है खत्म हो गया। अब हम दूसरा ले लेते हैं, हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, और कोशिश करूँगी कि एक ही वीडियो में करवा देती हूँ, ठीक है ना। सॉरी, साहित्य अनुवाद, इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है? साहित्य एवं काव्य में देख लीजिएगा थोड़ा सा समानता और असमानता, राइट। साहित्य की विधाएँ कौन कौन सी है देख लीजिएगा। ज्ञानात्मक और सृजनात्मक साहित्य में क्या अंतर है ये देख लीजिएगा, और हम कुछ नहीं देखेंगे। क्या साहित्य का अनुवाद संभव है, ये क्वेश्चन एक पूछ सकता है, लेकिन हम यहाँ पर चलते चलते देख लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब साहित्य जो होता है, साहित्य और अनुवाद से मिलकर बना, साहित्य अनुवाद यानी साहित्य और अनुवाद से मिलकर बना है, और इनमें दोनों शब्द के अर्थ को जानना जरूरी है, ठीक है ना। तो अनुवाद तो ऑलरेडी हम पढ़ ही चुके हैं, है ना, कि एक भाषा में व्यक्त कथ्य विचारों को दूसरी भाषा में प्रस्तुत करना ही क्या कहलाता है, अनुवाद कहलाता है। और साहित्य के संदर्भ में हम सबसे पहले इसके व्युत्पूलक, सॉरी व्युत्मूलक अर्थ को समझेंगे। तो व्युत्परक अर्थ क्या होता है कि हिंदी भाषा में साहित्य का शब्द जिस अर्थ में प्रयुक्त किया जाता है उसके लिए संस्कृत में वांग्मय एवं अंग्रेजी के लिटरेचर शब्द व्यवहार में लाए जाते हैं, और ये तीनों ही शब्द व्याख्या की अपेक्षा रखते हैं। तो इसके संदर्भ में सबसे पहले साहित्य शब्द पर विचार किया जाना जरूरी है, ठीक है। तो साहित्य क्या है? साहित्य शब्द की उत्पत्ति जो है वो संस्कृत की धा धातु में शम उपसर्ग और या प्रत्यय लगने से हुई, और इस तरह साहित्य का व्युत्पन्न मूलक अर्थ होता है सहित, और सहित का भाववाचक रूप साहित्य है। तो धा धातु से बने हित का अर्थ धारण करना होता है, और इस आधार पर कह सकते हैं कि साथ रहने अथवा रखने का भाव से युक्त को साहित्य कहा जाता है। साथ रहने अथवा रखने के भाव से युक्त को साहित्य कहा जाता है, ठीक है, ओके। और इसमें क्या देख लें, वांग्मय। वांग्मय संस्कृत के वांग्मय शब्द का संबंध पुल्लिंग अर्थ में है और यह जो होता है वाणी के लिपिबद्ध रूप को व्यक्त करता है, ठीक है, यानी आवाज को, बोल, आवाज के, आवाज के लिपिबद्ध को व्यक्त करता है, लिपिबद्ध रूप को, और करने वाला शब्द है, व्यक्त करने वाला शब्द है। और कोशगत पुल्लिंग अर्थ में यह गद्य पद्य के रूप में लिखित वाक अथवा वाक्य समूह, ग्रंथ, ग्रंथ समूह और साहित्य के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला शब्द है। तो वांग्मय शब्द जो होता है ये वाणी के लिपिबद्ध रूप को व्यक्त करने वाला शब्द होता है, लिपिबद्ध यानी लिखे हुए को, ठीक है ना, राइट। और यह गद्य पद्य रूप में लिखित वाक्य अथवा वाक्य समूह, ग्रंथ, ग्रंथ समूह, साहित्य के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला शब्द होता है, ठीक है। तो साहित्य की तुलना में वांग्मय व्यापक अर्थ संदर्भ को व्यक्त करने वाला शब्द होता है और वांग्मय में सभी का समावेश मिलता है। गद्य पद्य के रूप में जो लिखित रचना होती है वो वांग्मय है। उस प्रकार वांग्मय वह ग्रंथ या ग्रंथ समूह है जिसके समक्ष विषय अथवा विधा की कोई सीमा नहीं होती है। विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, मानविकी आदि ज्ञान को कोई भी विषय अपनी कहानी, कविता, साहित्य की किसी विधा में रचित कवियों को वांग्मय के अंतर्गत शामिल किया जा सकता है, ठीक है। और लिटरेचर नहीं देखते, लिटरेचर तो आएगा नहीं, देखिए पता है, है ना, हो गया। परिभाषाएं भी हम नहीं देखेंगे, हमने थोड़ा सा वांग्मय और साहित्य का स्वरूप भी हम नहीं देखेंगे। साहित्य एवं काव्य समानता असमानता ये देख लेते हैं कि साहित्य एवं काव्य में समानता असमानता क्या है, ठीक है ना। तो प्राचीन भारतीय चिंतन परंपरा में साहित्य के स्थान पर काव्य शब्द का ज्यादातर प्रयोग देखने को मिलता है प्राचीन भारतीय टाइम में। और संस्कृत के आचार्यों ने काव्य शब्द का प्रयोग साहित्य के अर्थ में किया और भारतीय साहित्य का आरंभ वेदों के रूप में देखने को मिला। वे वेद अपने रूप में जो पद्यबद्ध रचनाएं करते थे यानी काव्य करते थे, ठीक है, और उपनिषदों की रचना भी काव्य के रूप में हुई। शायद यही कारण संस्कृत के पूर्ववर्ती काव्य शास्त्रियों ने अपने ग्रंथों में शाही शब्द के स्थान पर काव्य शब्द का प्रयोग किया। तो पहले जनरली चीजें क्या मिलती थी, काव्य के रूप में मिलती थी, ठीक है, और वो लोग क्या लिखते थे, काव्य शब्द का प्रयोग साहित्य के रूप में किया करते थे, लिखते तो काव्य थे लेकिन उसको साहित्य मानते थे, बोलते थे, ठीक है। और ये हमें भारतीय साहित्य के आरंभ में वेदों में भी देखने को मिला है, क्योंकि उनके वेद अपने रूप में पद्यबद्ध रचनाएं करते थे यानी काव्य करते हैं, और उपनिषदों की रचना भी काव्य के रूप में हुई है, लेकिन बोलते उनको क्या थे, साहित्य बोलते थे। तो जो पूर्ववर्ती काव्य शास्त्री उन्होंने ग्रंथों में साहित्य शब्द के स्थान पर काव्य शब्द प्रयोग किया है। तो सातवीं शताब्दी में सर्वप्रथम भर्तृहरि ने काव्य के अर्थ में साहित्य शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है, ओके। और आगे क्या देखें, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं साहित्य एवं काव्य समानता असमानता।
ओके, आगे देख लेते हैं। इसमें सभी विचार दिए हुए हैं, सभी के जो कवि हैं, इसे छोड़ देते, कुछ नहीं है, थोड़ा सा है। तो इस प्रकार स्पष्ट है कि संकुचित अर्थ में साहित्य एवं काव्य समानार्थक माने गए हैं, किंतु आज के संदर्भ में समानार्थी नहीं माना जाना चाहिए। अब साहित्य के अंतर्गत केवल काव्य भी नहीं, नाटक, कहानी, उपन्यास, संस्मरण, रेखाचित्र, डायरी, रिपोर्ताज, आत्मकथा सभी आती हैं। अब पहले सिर्फ़ काव्य को ही साहित्य कहा जाता था, तो काव्य साहित्य के अंग के रूप में ही मानना है, संपूर्ण साहित्य का पर्याय नहीं है, ठीक है ना। साहित्य लिटरेचर के भेद क्या क्या होते हैं, तो जैसे हम लोग शुरू से पढ़ के आए हैं, साहित्य यानी के लिए भेद क्या क्या होते हैं। एक शक्ति का साहित्य यानी सृजनात्मक साहित्य, दूसरा ज्ञान का साहित्य ज्ञानात्मक साहित्य होता है, यानी ये विधा पर आधारित होता है, ये विषय पर आधारित होता है, ठीक है ना। तो इसे देख लीजिएगा, हो सकता है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाए ये, ठीक है। साहित्य के भेद इतना इंपॉर्टेंट मुझे नहीं लगता है ये, इसलिए मैं इसको नहीं ले रही हूँ। हाँ, साहित्य की विधाएँ कौन कौन सी हैं, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो देखिए साहित्य की विधाएँ बहुत सारी हैं, नाटक, कहानी, उपन्यास, एकांकी, है ना, रंगमंच, संस्मरण, जीवनी, आत्मकथा, सभी क्या है, ये साहित्य की विधाएँ कहलाती हैं, ठीक है ना, राइट। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि साहित्य के द्वारा व्यक्त भाव अथवा मूल विषय के स्तर पर समानता अथवा भिन्नता हो सकती है, और साहित्य की विविध विधाओं को साहित्य के रूप में रूप विधान के आलोक में देखा जा सकता है, यानी अर्थात रूपात्मक रचना प्रक्रिया के रूप में। और जब रचना के रूप विधान के जब रचना के रूप विधान में भिन्नता नजर आती है, अंतर नजर आता है, तो उसे विद्या नाम दे, विधा नाम दे दिया जाता है, सॉरी विधा। और इस विभिन्नता के कारण हमें साहित्य की विभिन्न साहित्यिक विधाओं में रचा हुआ देखने को मिलता है। जैसे मैंने कहा था ना कि यहाँ पे देख लीजिए, साहित्य के स्तर पर रूप विधान की विभिन्नता को विभिन्न वर्गों में विभाजित करके देखा जा सकता है। दो प्रमुख इसमें भेद किए गए हैं, पहला श्रव्य साहित्य, दूसरा दृश्य साहित्य, ठीक है। अब यहाँ पे श्रव्य साहित्य में सुनकर आनंद लिया जाने वाला साहित्य और जिसका आनंद नेत्रों द्वारा लिया जाता हो वह दृश्य साहित्य कहलाता है। नाटक, एकांकी, रेडियो रूपक, फीचर आदि को दृश्य काव्य की श्रेणी में शामिल किया जाता है। रेडियो रूपक दृश्य में कैसे आ जाएगा, श्रव्य में आएगा। और श्रव्य साहित्य के अंतर्गत पद्य, गद्य, चंपू मिश्रित साहित्य शामिल किए जाते हैं, ठीक है। तो पहले पद्य साहित्य देख लीजिए, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं साहित्य की विविध विधाएँ, तो पद्य साहित्य हो गया। अब पद्य साहित्य यानी पद्य को कविता अथवा काव्य के नाम से जाना जाता है, तो कविता को साहित्य की सबसे बड़ी सृजनशील विधा स्वीकार किया है, ठीक है। और चरम सीमा पर पहुँचे मानव के अभूतपूर्व उद्गारों का शब्द जो होता है वो विस्फोटक होता है। कविता की भाषा व्याकरण सम्मत होना जरूरी नहीं है। कविता में भाव छंद पर आधारित रचना होती है, इसमें वर्ण, मात्रा, पद, लय, छंद आदि होते हैं। आप ये करके लिख दीजिएगा, लय छंद का आधार है जो मात्रा वर्णों आदि की योजनाओं पर निर्भर होती है। तो हमने पहला देखा पद्य साहित्य, ठीक है। तो अगर हम कविता के अर्थ और स्वरूप पर विचार करें तो कहा जाएगा कविता मनुष्य की वाणी का शब्द विधान है और अभिव्यक्ति का मूल तत्व मूल साधन है, और जिसे काव्य के माध्यम से या काव्योचित बनाने के लिए व्यक्ति का सृजन, प्रतिभा, विचार, कौशल, अभिव्यक्त क्षमता आदि सभी का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। और काव्य की प्रबल भाव प्रबल भाषा हमारे कल्पना लोक की भाषा होती, ठीक है ना। तो पद्य के दो भेद यहाँ पे रखे गए हैं, प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य, मुक्तक काव्य, ठीक है। प्रबंध काव्य में कथा अर्थात घटना विधान का अनिवार्य रूप से समावेश रहता है और यह घटना विधान का स्वतंत्र नहीं होता है। प्रबंध काव्य में एक ही कथा का बंध होता है, इसलिए उसे प्रबंध काव्य कहा जाता है। एक ही कथा का बंध तो प्रबंध काव्य, ठीक है ना। और जिस काव्य रचना में शामिल काव्य रचना का प्रत्येक छंद एक दूसरे से पूर्व पर यानी पूर्व में संबंधित नहीं होता, अर्थात मुक्त होता है, उसे मुक्तक कहा जाता है। बस इतना देख लीजिए, यदि आता है तो दो दो लाइन भी लिख देंगे आप तो आपको नंबर मिल जाएँगे। फिर गद्य साहित्य, पद्य साहित्य में देखा आप गद्य साहित्य, तो गद्य साहित्य के अपेक्षाकृत अधिक व्याकरण सम्मत रूप लिखने को मिलते हैं, ठीक है, वह रचना गद्य साहित्य कहलाती है। और छंद से निरपेक्ष होती है, छंद नहीं होता है गद्य में। कहने का अभिप्राय है कि जिस छंद रचना में छंद आदि का कोई निश्चित बंधन नहीं होता है वह गद्य साहित्य कहलाती है। और जिस रचना छंद में, जिस रचना में छंद का निश्चित बंधन होता है वो क्या कहलाता है, पद्य साहित्य कहलाता है, ठीक है ना। और यह साहित्य हमें कथा और कथेतर के रूप में होती है, ठीक है ना। ओके, तो जैसे आप कह सकते हैं गद्य में क्या क्या चीजें, नाटक, कहानी, उपन्यास, जीवनी, आत्मकथा, ये सभी गद्य में आती हैं। तो पद्य और गद्य दो में भेद कर दीजिए, और जो गद्य के अंतर पद्य के अंतर्गत आता है ऊपर हम देख चुके हैं। अब गद्य के अंतर्गत देखिए कहानी, उपन्यास, लघु कथा, निबंध, ललित कथा, जीवनी, आत्मकथा, रेखा चित्र, रिपोर्ताज, स्मरण यात्रा, वृत्तांत, डायरी, साक्षात्कार, ये सब आते हैं, तो आप इसको लिख दीजिए, ठीक है ना। ओके, चंपू क्या है? चंपू गद्य और पद्य मिश्रित काव्य अथवा नाटक को चंपू कहा जाता है। जब गद्य और पद्य मिश्रित काव्य अथवा नाटक को, जिस काव्य अथवा नाटक रचना में गद्य एवं पद्य दोनों का प्रयोग होता है चंपू कहलाता है। चंपी हो जाती है, मिश्रित हो जाती है, ठीक है ना। और ऐतिहासिक, पौराणिक अथवा सामान्य किसी भी से संबंधित हो सकती है, कहने के साथ साथ में कविता भी हो जिसे, ठीक है ना। तो प्राचीन संस्कृत काव्य में तो चंपू विधा में साहित्य सृजन के अनेक उदाहरण मिलते हैं, किंतु आधुनिक हिंदी में इसका प्रयोग बहुत ही कम मिलता है। दिनकर विचरित उर्वशी और मैथिली चरण गुप्त की यशोधरा को चंपू काव्य के अंतर्गत लिया गया है, क्योंकि इस साहित्य रचना शैली में अर्थात गद्य और पद्य चंपू में से प्रथम दो अर्थात गद्य साहित्य और पद्य साहित्य की मुख्य है, ठीक है ना। यानी कि क्या होता है, इसमें गीत भी लिखे जाते हैं, गद्य तो होता ही होता है, गद्य के साथ साथ में इसमें पद्य भी लिखा जाता है, लेकिन साहित्य और वांग्मय में पूछ सकता है, ठीक है ना। ओके, साहित्य का स्वरूप तो मैं नहीं समझ सकती हूँ, लेकिन हाँ यहाँ पर साहित्य को मोटे तौर पर कितने वर्गों में विभाजित किया जा सकता है जो भी हम ऊपर देख के आए हैं। साहित्य अनुवाद अर्थ और प्रकार हम नहीं लेंगे ये, ठीक है। ओके, ज्ञानात्मक और सर्जनात्मक साहित्य अनुवाद में समानता, इसे आप देख लीजिए, क्योंकि सर्जनात्मक और ज्ञानात्मक साहित्य का संरचनात्मक ढांचा समान होता है। जैसे अंग्रेजी में वाक्य संरचना समानतः कर्ता प्लस कर्म प्लस क्रिया की क्रम व्यवस्था पर आधारित होती है अंग्रेजी में, और यह क्रम व्यवस्था अंग्रेजी में रचित दोनों प्रकार के साहित्य में देखी जाती है, और इस काव्य सृजन में इस क्रम व्यवस्था का पालन करना जरूरी नहीं माना जाता है, फिर भी अनुवादक इसे ध्यान में रखते हुए अनुवाद करता है, और इसी तरह विराम चिन्हों की प्रकृति स्थिति आदि का पूरा पूरा ध्यान रखा जाता है। तो कहने का मतलब दोनों प्रकार के अनुवादों में स्रोत और लक्ष्य भाषा के संरचनात्मक घटकों का एक ही तरह से विश्लेषण किया जाता है, ठीक है? तो क्या होगा? सृजनात्मक और ज्ञानात्मक साहित्य, ठीक है? जहाँ समान होता है। चलिए अब आगे देख लेते हैं क्या है। ये हो सकता है इंपॉर्टेंट सृजनात्मक और ज्ञानात्मक साहित्य, तो आप देख लीजिए, हमने समानता देखा, यहाँ पे अब असमानता दिया हुआ है, ठीक है? चलिए अब और इसमें देख लें क्या है। कम टाइम में ऐसी पढ़ाई होती है, क्योंकि अगर मैं सब लेके आऊँगी तो मुझे भी वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगेगा और आप तक पहुँचने में टाइम लगेगा, ठीक है ना? ओके, क्या सृजनात्मक साहित्य का अनुवाद संभव है? थोड़ा सा देख लेते हैं, चलते चलते यदि आए तो आप इसे लिख सके, ठीक है ना? तो यहाँ पर देख लीजिए, क्या सृजनात्मक साहित्य का अनुवाद संभव है? यदि क्वेश्चन आता है, क्या सृजनात्मक साहित्य का अनुवाद संभव है, तो लिखिएगा कि अनुवाद कोई सरल कार्य नहीं है, यह स्रोत भाषा के संदेश की लक्ष्य भाषा में अर्थ, शैली और दृष्टि से सहज पुनः सृष्टि करता है, समतुल्य पुनः सृष्टि करता है, मतलब पर एक तरह से रूपांतरण होता है। लेकिन स्रोत भाषा में व्यक्त कथ्य को लक्ष्य भाषा में निकटतम समतुल्य अंतरित करना सरल कार्य नहीं होता, सेम ए टू जेड लिख देना। और इस अंतरण कार्य को भली प्रकार से संपन्न कर, अंतरण यानी कि बदलना, <coughs> सॉरी परिवर्तित करना <coughs> एक से दूसरे में <coughs> उतारना, ठीक है ना। संपन्न करने में अनुवादक के समक्ष अनेक चुनौतियों सेवाएँ उपस्थित होती हैं और सृजनात्मक साहित्य के अनुवाद में तो चुनौतियाँ और भी विकट रूप ले लेती हैं, क्योंकि सृजनात्मक साहित्य मूलतः आनंद का साहित्य होता है जिसमें सूक्ष्म भाव, कल्पना का समावेश होता है, ठीक है। बिंबों प्रतीकों के माध्यम से लक्षणा व्यंजन परक भाषा में व्यक्त ये भाव, कल्पना तत्व साहित्य रचना को जो है और ज्यादा अच्छा बना देते हैं और अनुवादक को इस अनुभूति को समांतर रूप में उद्धृत करने के लिए संप्रेषित करना होता है। तो यहाँ पे इतना कुछ लिखने के बाद ना एक काम कर लीजिएगा, यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा आप और लिख सकते हैं कि वास्तव में उद्बोध उसका संप्रेषण है, क्योंकि कवि हृदय के चिंतन में अपनी अनुभूति का स्थानांतरण नहीं वरन उसके समांतर अनुभूति को उद्भुत करता है। यानी किसी चीज को लिखना, एक जो स्रोत भाषा होती है उस भाषा से लेकर के लक्ष्य भाषा में किसी चीज को ए टू जेड लिखना, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जो स्रोत भाषा की होती है वो कवि के हृदय की भाषा होती है और वो समय के अनुकूल होती है। उस समय के अनुकूल की भाषा को आज के समय के हिसाब से और आज के कवि के हृदय की भाषा में फर्क हो जाता है। लेकिन अनुवादक में यही होता है कि उसको कवि के हृदय की भाषा को लेना पड़ता है और लिखना पड़ता है, ठीक है ना। तो मूल कथ्य को संप्रेषित करना, उसके साहित्यिक सौंदर्य को अक्षुण्ण बनाए रखना होता है। इसलिए कई विद्वानों का तो यहाँ तक कहना है कि सृजनात्मक साहित्य का अनुवाद तो हो ही नहीं सकता, और ये वही ये भी स्वीकार वही किया जाता है कि साहित्य का अनुवाद तो किया जा सकता है लेकिन अपेक्षाकृत जटिल एवं चुनौतीपूर्ण कार्य है। तो वास्तव में देखा जाए तो सृजनात्मक साहित्य का अनुवाद नहीं, पुनर्सृजन होता है, ट्रांसक्रिएशन आप कर सकते हैं, अनुवाद नहीं कर सकते हैं, आप लास्ट में लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इतना आपके लिए काफी है कि यदि क्वेश्चन आता है तो आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है ना। आप चाहे तो और इसे थोड़ा सा देख लीजिएगा।
पुनर्सृजन का अर्थ क्या होता है? पुनर्सृजन शब्द इस अर्थ का भी व्यंजक नहीं है। अनुवादक मूल रचना की आत्मा को ही क्या करता है? तिरोहित कर दे और उसके स्थान पर अपने विचार प्रत्यारोपित कर दे। यानी जो मूल रचना है उसको, मूल रचना की जो आत्मा है, जो शब्द है, उसको छोड़ दे और अपने जो विचार है उसको वहां पर रख दे, ठीक है। अगर वो ऐसा करता है तो अनुवादक सफल अनुवादक नहीं माना जा सकता है। तो इसीलिए बोलते हैं ए टू जेड यहाँ पर लिखा जाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, सर्जनात्मक और ज्ञानात्मक साहित्य के अनुवाद में अंतर या क्या समानता असमानता है। इसमें इतना काफी है मेरे ख्याल से, और शायद यूनिट आपकी फिनिश्ड भी होनी चाहिए। हम साहित्यिक अनुवाद का महत्व तो हम शुरू में भी देख चुके हैं और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने बताया था, ठीक है ना। तो आज का युग जो है अनुवाद का युग है, यहाँ से स्टार्टिंग कर दीजिएगा। वर्तमान युग में अनुवाद की मांग और कार्य क्षेत्र में वृद्धि हुई है, यानी मांग बढ़ी है, और इससे विभिन्न भाषाओं के बीच की दूरी भी कम हुई है। प्रांतीय भाषाओं में रचित साहित्य को राष्ट्रीय ही नहीं अंतरराष्ट्रीय महत्व भी मिल रहा है, और इससे एक भाषा की सामग्री के एकाधिक भाषाओं के पाठन लाभान्वित होते हैं। यानी एक भाषा की सामग्री होती है उससे अधिक भाषाओं के जो पाठक होते हैं, जैसे कि हिंदी की जो हिंदी भाषा में लिखी गई साहित्य है उसका अगर इंग्लिश में किया जाएगा तो हिंदी के साथ साथ में इंग्लिश पढ़ने वाले जो लोग हैं वो क्या होंगे, लाभान्वित होंगे। तो साहित्य अनुवाद का महत्व देखिए यहाँ पे दिया है। किसी भी भाषा श्रेष्ठ महान साहित्यिक कृतियों के प्रति विश्व मानव की जिज्ञासा अन्य भाषा भाषाओं को साहित्यिक अनुवाद करने की प्रेरणा का आधार बनाती है। यानी महान साहित्यिक कृतियों को अपनी भाषा के पाठकों तक पहुंचाना होता है, ठीक है। तो पहला हो गया। फिर राष्ट्रीयता और भावनात्मक एकता के पल्लवन में साहित्य अनुवाद की सार्थक भूमिका होती है, क्योंकि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक विभिन्न भाषा भाषाई के लोग यहाँ पर रहते हैं जिनमें एकता बहती है और समाज के विकास में अनुवाद की सर्वाधिक उपयोगिता होती है। कश्मीर के बारे में हमें नहीं पता, वहाँ के रीति रिवाज रहन सहन हमें नहीं पता है, लेकिन यदि कोई कश्मीरी भाषा की कोई साहित्य है और उसको कोई हिंदी में अनुवाद कर देता है, ठीक है ना, तो हमें वहाँ के लोगों के बारे में, वहाँ की शैली, वहाँ के रीति रिवाज के बारे में पता चल सकता है और इससे राष्ट्रीय एकता भी बढ़ती, ठीक है। तो भारतीय भाषाओं में रचित साहित्य की परंपरा इस तथ्य का तथ्य का उद्घाटन करती है कि सभी भाषाओं में मूलतः भावात्मक एकता होती है। और उत्तर भारत में जहाँ गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरित लिखी, वहीं तमिल में कंबन, मलयालम में एतुश्चन, बंगाल में कृतिवास और असमिया में शंकर देव आदि लोगों ने भी क्या लिखी है, रामचरित लिखी है। तो सिर्फ उत्तर भारत की नहीं, जहां जहां रामचरित लिखी गई वहां वहां लोगों को इसके बारे में पढ़ने समझने का मौका मिला। फिर तीसरा, भारतीय साहित्य की एकता के उद्घाटक में रचनात्मक भूमिका निभाता है अनुवाद। तो भारतीय साहित्य वास्तव में विभिन्न भारतीय भाषाओं में सृजन साहित्य का सामूहिक नाम है और यह हिंदी सहित उन सभी भारतीय भाषाओं का साहित्य है जो इस देश में बोली और लिखी जाती है और इसमें भारत की संस्कृत समाज और उसकी संवेदना की विविध रूपों में अभिव्यक्ति होती है। संस्कृत और दर्शन के रूप में व्यापक भारतीय आधार एक समान होते, ठीक है। जैसे कह सकते हैं कि रामायण और महाभारत का प्रभाव हिंदी, बंगला और मराठी आदि विभिन्न आर्य भाषाओं पर ही नहीं बल्कि तमिल, तेलुगु, द्रविड़ भाषाओं पर हुआ है, ठीक है ना। और प्रत्येक भाषा में रचित साहित्य की अपनी अपनी विशेषताएँ हैं, संवेदना के अपने अपने संदर्भ होते हैं, ठीक है ना, राइट। इसके बावजूद भी भीतर से मूलभूत एकता का बिंब प्रस्तुत करता है। तो हमारी राष्ट्रीय अस्मिता की पहचान का द्योतक है, तीसरा हो गया, ठीक है। फिर चौथा ले सकते हैं कि विश्व साहित्य की अवधारणा को मूर्त रूप प्रदान करता है अनुवाद, ठीक है। तो जर्मन, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है साहित्यिक अनुवाद का महत्व, साहित्य का नहीं, साहित्यिक अनुवाद का महत्व है। अगर साहित्य का महत्व पूछे तो हम ऊपर देख के आ चुके हैं, साहित्यिक अनुवाद का महत्व पूछेगा तो फिर यहाँ पे आपको ये लिखना पड़ेगा, ठीक है ना, राइट। विश्व स्तर पर हिंदी इंग्लिश का ट्रांसलेशन, अनुवाद संस्कृत के विकास का एक बड़ा माध्यम भी है। तो एक भाषा का साहित्यिक मौखिक अथवा लिखित किसी भी रूप में हो जो दूसरी भाषा में, दूसरी से तीसरी, तीसरी चौथी भाषा में स्थान पता पता चलता है। तो साहित्यिक यात्रा का निरंतर चलती है, साहित्यिक यात्रा जो निरंतर चलती रहती है, चक्र है जो चलता रहता है, संस्कृत सभ्यता का विकास जो है उसका प्रसार होता रहता है। तो संस्कृत की समृद्धि और भाषा और साहित्य का महत्वपूर्ण योगदान होता है। और साहित्य वह माध्यम है जिसके द्वारा सामाजिक सांस्कृतिक मान्यता और विश्वासों की अभिव्यक्ति होती है, जीवन मूल्यों की प्रतिष्ठा होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है साहित्यिक <clears throat> साहित्य अनुदान का महत्व, सॉरी अनुवाद का महत्व, ठीक है, देख लीजिएगा इसे आप। साहित्यकार की मनोभूमि से जुड़ने और उसके आत्मविचार को स्वर देने का आधार होता है। वैश्विक समाज संस्कृति से परिचित कराता है अनुवाद, ठीक है ना, राइट। तो देख लीजिएगा इनको। पाँच भी ले लेंगे, तुलनात्मक साहित्य के अध्ययन को प्रोत्साहित करता है। पाँच भी ले लेंगे तो बहुत होगा आपके लिए, ठीक है ना, पाँच भी आप लिख देंगे ना तो बहुत है। भाषा के विकास की दृष्टि से भी महत्व है। लीजिएगा जो इजी हो, जिन्हें आप याद कर सके वो लीजिएगा। छोटे छोटे जैसे भाषा के <coughs> सॉरी विकास की दृष्टि से भी महत्व है, इस तरह से छोटे छोटे लीजिएगा तो आप याद भी कर पाएँगे, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पे फिनिश हो गया। भारत की साहित्य में एकता में अनुवाद की क्या भूमिका है, जो भी महत्व देख के है ना आप उसे लिख दीजिएगा, दो तीन उठा लीजिएगा। ये सृजनात्मक साहित्य, ज्ञानात्मक साहित्य का मानव जीवन के सर्वांगीण विकास में उल्लेखनीय स्थान है। मनुष्य को बेहतर बनाने में विशिष्ट भूमिका निभाने के कारण इन दोनों प्रकार के साहित्य में कुछ समानताएँ नजर आती हैं और वही इनका मूल स्वर ज्ञान शाखा की विभिन्नता से अनुवाद की प्रक्रिया के प्रति उनके दृष्टिकोण में अंतर है। तो देख लीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे इसको हम फिनिश करते हैं। <clears throat> साहित्य का अनुवाद अब ये नहीं देखेंगे, नहीं नहीं अब नहीं देखेंगे, गद्य पद्य हम ऊपर देख चुके हैं, अब इसको नहीं देखेंगे हम, ठीक है ना। ये जो ब्लॉक है आपका फिनिश्ड हो गया है, ठीक है।
गद्य साहित्य की विशेषताएँ क्या है? वो देख लीजिए, हो सकता है गद्य साहित्य की विशेषताएँ आपके लिए आ जाएँ और उसके अनुवाद की चुनौतियाँ क्या होती हैं। तो गद्य साहित्य की विशेषता में पहला है गद्य साहित्य विशेषता में कथा वस्तु, ठीक है। <clears throat> चिंतन के केंद्र में सदैव से मानव समाज उसके मूल रहे हैं, तो कथा वस्तु वेरी इंपॉर्टेंट होता है। भाषा, गद्य साहित्य की सबसे बड़ी विशेषता उसकी भाषा है, ठीक है। सामाजिक सांस्कृतिक बनावट, ओके, मुहावरे लोकोक्ति का प्रयोग गद्य साहित्य में, शैली, ये विशेषताएँ हो गई किसकी? गद्य साहित्य की, ठीक है। गद्य साहित्य में अनुवादक की चुनौतियाँ क्या है, तो बहुत थोड़ा सा दिया है, इंपॉर्टेंट हो भी सकता है क्योंकि यहाँ पे गद्य साहित्य में दिया और यहाँ पे कथा साहित्य में दिया है, ठीक है, ओके। फिर कथेतर साहित्य में भी दिया है। कम टाइम में आप इतना ही पढ़ लीजिए, जो मेन मेन बता रही हूँ उनको आप देख लीजिए, ठीक है। तो ये जो ब्लॉक है आपका फर्स्ट है, तो ये आपका फिनिश्ड हो गया है, ठीक है ना। चलिए फिर वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं किया है तो, ठीक है। कोशिश करूंगी इसका नेक्स्ट वीडियो भी लेके आऊँ यदि हमारे पास टाइम रहता है तो, ठीक है ना। चलिए फिर टेक केयर, बाय।